Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ साउथ इंडिया की बहुत ही फेमस रेसिपी rava upma की, जो कि एक हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी है और सभी को बहुत पसंद आती है। तो चलिए इस आसान रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मैं आपको आज बताऊंगी कि इस रेसिपी को आप इजीली घर पे कैसे एकदम परफेक्ट hotel style या Restaurant style बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे एक कप भरकर रवा और मीडियम लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए हमें तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए भुनना है। ऐसा करने से फ्रेंड हमारे रवा का कच्चापन चला जाता है और हमारा उपमा भी बहुत खिला खिला बनता है। तो देखिए हमारे रवा बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल भरकर। और ऑयल के गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे राई के दाने एक टीस्पून, एक टीस्पून चना की दाल और एक टीस्पून उड़द की दाल। इन्हें हम तकरीबन बीस से तीस सेकंड के लिए अच्छी तरह से भुनने देंगे। और बीस से तीस सेकंड के बाद फ्रेंड हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें फ्रेंड। और इन्हें अच्छी तरह से हम मिला लेंगे तकरीबन दस से पंद्रह सेकंड के लिए। और उसके बाद ऐड कर देंगे करी के पत्ते को और उन्हें भी हम अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि ऑयल में इनका फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं एक टेबलस्पून भर के घिसा हुआ अदरक और इसे भी हम अच्छी तरह मिला लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं प्याज, जिसे मैंने रफली काट लिया है। यहाँ एक, मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है फ्रेंड, और इसे हम तकरीबन एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भुनने देंगे फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, एक मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं बारीक कटे हुए गाजर, beans और थोड़ी सी फूल गोभी को, और साथ ही मैं ऐड कर दूंगी यहाँ पर हरे मटर को भी। और इन सारी चीज़ों को अब हमें मीडियम लो फ्लेम पर अच्छी तरह से भुनते हुए पका लेना है। तो इन्हें मैं अच्छी तरह से एक बार मिला लेती हूँ फ्रेंड। और इन्हें मिलाने के बाद हम इन्हें कवर करके पकने देंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। तो चलिए इसे कवर कर देते हैं पाँच मिनट के लिए फ्रेंड। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा सब्जी ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट कुक हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे फ्रेंड। और इन्हें अच्छी तरह से मिलाने के बाद फ्रेंड हम अब इसमें ऐड कर देंगे पानी। फ्रेंड यहाँ पर हम दो कप भर के पानी इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमने एक कप रवा लिया है। और पानी को भी ऐड करने के बाद हम इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसे मिलाने के बाद फ्रेंड अब इसमें एक अच्छा बॉयल आने का वेट करेंगे। देखिए बॉयल आ चुका है तो हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़े से काजू और किशमिश को, और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे फ्रेश धनिए को और इसे भी अच्छी तरह से हम मिला लेंगे फ्रेंड।
और इसे मिलाने के बाद अब हम इसे चलाते हुए इसमें ऐड कर देंगे अपने भुने हुए रवे को। और इसे हमें अच्छी तरह से चलाते हुए मिलाना है ताकि हमारे रवा में गुठली ना बने। हमें अच्छी तरह से गुठलियों को तोड़ते हुए अपने रवा को इन पानी के साथ अच्छी तरह से मिला लेना है। फ्लेम हमारा लो रहेगा फ्रेंड। तो हमें इसे ये काम बहुत सावधानी से करनी है और बहुत अच्छी तरह से करनी है। तो देखिए मैंने सारे रवे को अच्छी तरह से मिला लिया है, कोई लम्प्स नहीं है। तो इन्हें अच्छी तरह से मिलाने के बाद फ्रेंड अब हम इसे कवर कर देंगे लो फ्लेम पर तकरीबन पाँच मिनट के लिए। देखिए फ्रेंड पाँच मिनट हो चुके हैं तो तैयार है हमारा rava upma. देखिए ये परफेक्टली कुक हो चुका है, ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा गीला नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा ड्राई है, ना ही इसमें कोई लम्प्स है। तो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला rava upma बिल्कुल तैयार है फ्रेंड। तो इस rava upma को आप भी अपने घर पर ज़रूर बनाइए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।